Welcome back to my channel. आज हम वीडियो में बात करेंगे बच्चे की पैदाइश के लिए जो दर्दें लगवाई जाती हैं मसनूई तरीके से उनका फ़ायदा या नुकसान क्या होता है और वो किस तरीके से लगवाई जाती हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि आप हामला हैं और आप ये ख्वाहिश रखती हैं कि आपकी डिलीवरी नॉर्मल हो तो ख़ुद को एक्टिव रखें, जितना हो सके मतलब वॉक करें, उससे जो बच्चे का सर है वो नीचे हड्डी में आने लगता है। जो लोग normal delivery के ख्वाहिशमंद हों वो आठवें नौवें महीने में रोज़ाना पैंतालीस मिनट से एक घंटे तक वॉक लाजमी करें, जिससे बच्चे का सर हड्डी में आ जाएगा तो मसनूई दर्दें लगवाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। अब मसनूई दर्दें किस सूरत में लगवा सकते हैं? नंबर एक, जब हमला के चालीस हफ्ते मुकम्मल हो गए हों लेकिन हमला को कोई भी दर्द ना हो, उसका लेबर शुरू ही ना हो। नंबर दो, हमला को शुगर या ब्लड प्रेशर का मसला हो और उसके बच्चे को ख़तरा हो तो तब दर्दों का इंतज़ार करने की बजाय मसनूई दर्दें लगवाई जा सकती हैं। नंबर तीन, बच्चे का वज़न ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ रहा हो तो इंतज़ार करें करने और टाइम देने से बच्चे का वज़न और बढ़ जाएगा तो भी normal delivery में मसला होगा, तब मसनूई दर्दें लगवा कर बच्चा पैदा करवा लिया जाता है। हमला को पैंतीस से छत्तीस हफ्ते हों और हमल के लेकिन बच्चे का वज़न तीन इशारिया पाँच से चार के जी तक पहुंच चुका हो तो इस सूरत में मसनूई दर्द लगवा कर बच्चा पैदा करवा लिया जाता है। नंबर चार, जब बच्चा आपके गिर्द जो पानी है वो कम हो रहा हो या बिल्कुल ख़त्म ना हो लेकिन कम हो कि उसकी जो ए एफ़ आई है पाँच तक हो तो जो भी मसनूई दर्द लगवा कर बच्चा पैदा करा लिया जाता है। ये वो वजूहात थी जिसमें मसनूई दर्दों की ज़रूरत पेश आ सकती है। इस सूरत में जब बच्चा खुदा न खास्ता माँ के अंदर ख़त्म हो गया हो तब भी मसनूई दर्दें लगवा कर बच्चा पैदा करवा लिया जाता है, बजाय उसके कि मरीज़ का ऑपरेशन हो और उसके हाथ भी कुछ ना आए। अब मसनूई दर्दों के कौन कौन से तरीके हैं? इसको दो ग्रुप्स में है वो तकसीम किया जाता है, एक है मैकेनिकल वे और दूसरा है केमिकल वे। मैकेनिकल वे में बहुत से तरीके आते हैं, उनमें एक तरीका जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है वो है मम्ब्रेन स्वीप का। इसमें आपकी डॉक्टर आपको उनतालीस से चालीस हफ़्ते में रोज़ाना बुलाकर मम्ब्रेन स्वीप करती है, यानी रहम के अंदर जो बच्चे की मम्ब्रेन अटैच होती हैं उनको हाथ से अलग करने की कोशिश करती है, जिससे आपको कुदरती तौर पर दर्दें लग जाती हैं। एक पुराना तरीका ये भी है जिसमें पेशाब वाली नाली जो है वो बच्चेदानी में दाखिल की जाती है, उससे भी कुदरती दर्दें लग जाती हैं। ये इसी सूरत में इस्तेमाल किया जाता है जिनका बच्चा पेट में ही ख़त्म हो गया हो। उनमें से एक ये भी है कि आपकी जो पानी वाली थैली है उसे लीक कर दिया जाए, इससे भी दर्दें लग सकती हैं।
अब अगर दवाइयों की बात की जाए तो दो तीन तरह की दवाइयाँ हैं। कुछ शर्मगाह के अंदर रखी जाती हैं, कुछ ज़ुबान के नीचे भी रखी जा सकती हैं और कुछ ड्रिप में डाल के लगाई जाती हैं और कुछ जेल फॉर्म में भी आती हैं। केमिकल वे में जो दवाई इस्तेमाल होती है, उन्होंने करना ये होता है कि हमला को दर्द स्टार्ट होती है, प्रेशर आता है और रैम का मुँह खुलने लगता है। अब बात करते हैं कि इनके नुकसानात क्या हैं। देखिए, एक चीज़ है कुदरती, normal delivery को नॉर्मल ही इसलिए कहा जाता है कि ये एक नॉर्मल प्रोसेस है, कोई बीमारी नहीं कि आप इसका इलाज दवाइयों के ज़रिए करें। कुदरती तरीके से दर्द आ रही है, जब कुदरती तरीके से दर्द आना स्टार्ट होती है तो जैसे माहवारी का दर्द होता है ऐसे स्टार्ट होती है और आहिस्ता आहिस्ता दर्द तेज़ होती जाती है। दर्द तेज़ होने में एक से दो दिन भी लग सकते हैं। बच्चेदानी का मुंह नरम हो रहा होता है, इन दर्दों से बच्चा प्रेशर पड़ रहा होता है और रैम का मुंह खुलता है। एंड में हमला को दो चार शदीद दर्द आते हैं और बच्चा डिलीवर हो जाता है। ये तो हो गया कुदरती तरीका जिससे माँ में सुकून से दर्द लेती है और बच्चा भी निन्यानवे जो फ़ीसद है वो ठीक डिलीवर हो जाता है। अब आते हैं मसनूई दर्दों पर। यूरोप ममालिक में normal delivery को नॉर्मल तरीके से ही किया जाता है, इसमें इंजेक्शन, ड्रिप, दवाई कुछ भी नहीं किया जाता है, इसलिए वहाँ बड़े ऑपरेशन की जो रेशो है काफ़ी कम है। जबकि हमारे यहाँ नॉर्मल को भी पेचीदा केस बना दिया जाता है। अब हामला आती है और कहती है कि मुझे दर्दें नहीं लगती। हामला खुद मशवरा दे रही होती है कि जी ड्रिप लगाएं, इनके हिसाब से छत्तीस हफ्तों पे नौवां माह ख़त्म हो गया है और दर्दें नहीं लगी, तो इनका केस मुश्किल होता है। तो इसको ऐसे जो दाई है उसने ऐसे ही पहले वाला केस करवाए हुए हैं जी, दर्दें नहीं लगी थी, दाई ने टीके लगाए थे और बच्चा हुआ था। अब केस मुश्किल क्यों हुआ? क्योंकि इन्हें इंतज़ार ही नहीं करवाया गया, बस थोड़ा सा रैम का मुँह खुला और मसनूई दर्दें लगवा दी गई। मसनूई दर्दें जो दवाई से लगवाई जाती हैं वो दर्द शुरू से ही कुदरती दर्द से तेज़ होती है, जिसमें मरीज़ जल्दी थक जाता है और इसे ये दर्दें बर्दाश्त करनी मुश्किल हो जाती है। ये दर्दें बच्चे के दिल की धड़कन ख़राब करने का भी बायस बनती हैं, क्योंकि इनका प्रेशर ही इतना होता है। अक्सर केसेस में बच्चे को एडमिट करना पड़ता है। बच्चे के पैदाइश के फ़ौरन बाद एक मिनट जो होता है वो बच्चे के लिए गोल्डन मिनट होता है। इसमें बच्चे के लिए रोना बहुत अहम है। अगर बच्चा नहीं रोता तो खुदा न खास्ता वो सारी ज़िंदगी के लिए ज़हनी माज़ूर भी हो सकता है और मसनूई दर्दों में ये अक्सर हो जाता है। बाज़ केसेस में हामला से ये दर्दें बर्दाश्त नहीं होती बिल्कुल भी, तो वो नॉर्मल केस जो एक नॉर्मल तरीके से आसानी से हो जाना था, इसको बड़े ऑपरेशन की तरफ जाना पड़ सकता है। जो मसनूई दर्दें लगवाई जाती तो कुछ केसेस में ये भी देखने में आया कि बाद में इन्हें खून ज़्यादा पड़ता है।
अगर मजबूरी से दर्दें लगवानी पड़ भी जाएं तो उस डॉक्टर के पास जाएं जहां बच्चे के दिल की धड़कन को जांचने वाला आला हो, ताकि डॉक्टर बच्चे की धड़कन में कोई उतार चढ़ाव नज़र आ रहा हो तो वो फ़ौरन कोई स्टेप लेकर बच्चे को डिलीवर कर सके। हामलों को उनतालीस हफ्तों तक कुदरती दर्दों का इंतज़ार लाजमी करना चाहिए। अगर उनतालीस हफ्तों पर भी लेबर स्टार्ट होने की कोई निशानी ज़ाहिर ना हो तो फिर मसनूई दर्दों का डॉक्टर के मशवरे से ये स्टेप ले, वरना इंतज़ार ही करे। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। कोई भी सवाल हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।